Hello everyone, good morning, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? वेल, एक बार फिर से स्वागत है आपका govt exams result guru पे। दोस्तों मैं अदिति रस्तोगी आज आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही मज़ेदार सेशन। दोस्तों इसमें हम जानने वाले हैं एक ऐसे एडजेक्टिव्स को, कुछ ऐसे एडजेक्टिव्स को जिनके साथ हम कंपैरिजन तो करते हैं लेकिन देन का प्रयोग नहीं करते। इनफैक्ट यहाँ पर टू का प्रयोग किया जाता है। देखते हैं कि उनमें कौन-कौन से वर्ड्स शामिल हैं और उनका क्या-क्या ट्रीटमेंट होता है, क्या-क्या एग्जाम्पल्स हैं। तो let us see in this session. Friends, अगर कभी भी आपके पास सेंटेंस में, देखिए, अगर कभी भी आपके पास सेंटेंस में कोई वर्ड आता है superior, inferior, senior, junior, prior, anterior, posterior, prefer, एक और वर्ड इसमें शामिल हम कर लेते हैं दैट इज एल्डर। तो कभी भी अगर आपके सेंटेंस में इनमें से अगर कोई वर्ड आता है दोस्तों, अगर हम सीनियर का प्रयोग करते हैं, for example if I say she senior to me, कि वो मुझसे सीनियर है, तो सीनियर में कंपैरिजन तो शो हो रहा है, एक थोड़ा अधिक और एक थोड़ा कम है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर हम देन का प्रयोग नहीं करेंगे as we do in comparative degrees, because ये Comparative degree ऑफ adjective नहीं है, ये comparative words हैं। दैट इज वाई हम इसमें देन का प्रयोग ना करके टू का प्रयोग करते हैं। जानते हैं पूरी बात कि आखिर ऐसा क्यों किया जाता है। दोस्तों यहाँ पर एक शब्द आप देख पा रहे हैं एल्डर। सपोज कीजिए मुझसे कोई मेरा बड़ा भाई है तो मैं कह सकती हूँ he is elder to me, है ना, या मेरी कोई बड़ी सिस्टर है तो मैं कह सकती हूँ she is elder to me. तो एल्डर टू मी मतलब वो मुझसे बड़ी है, है ना। अब देखो एक बात याद रखिएगा, अगर मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ एल्डर वर्ड तो आप मुझे खुद सोचकर बताइए क्या एल्डर का कोई positive degree रहा होगा? नहीं, लेकिन ओल्डर का positive degree होता है, जैसे ओल्ड, ओल्डर, ओल्डेस्ट। तो जिसमें पॉजिटिव, कंपैरेटिव और सुपरलेटिव तीनों वर्ड्स का आप चेंज कर सकें वो हमारी कंपैरेटिव डिग्रीज होती हैं, जबकि ये हमारे या तो लैटिन एडजेक्टिव्स कहलाते हैं या फिर comparative words कहलाते हैं, जिनकी अपनी कोई positive degree नहीं होती, ना ही कोई Superlative degree होती है। दैट इज वाई हम ये comparative words की तरह यूज करते हैं, डिग्री की तरह नहीं, इसलिए हम देन का प्रयोग ना करके टू का प्रयोग करते हैं। आइए कुछ एग्जाम्पल्स को देख लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर we can say we should use preposition to and not then with these words. Now अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। एग्जाम्पल्स क्या है, देखिए, जैसे Rajni is 2 years senior than Suhana in college. तो रजनी 2 साल सीनियर है सुहाना से, तो रजनी बड़ी है, बड़ी इन द सेंस कि रजनी सीनियर है, मतलब हो सकता है कि वो पहले उनका जो एक्सपीरियंस है वो सुहाना से ज़्यादा रहा हो, या सपोज कीजिए, सपोज कीजिए सुहाना जो है वो बी कॉम फर्स्ट ईयर में है, जबकि रजनी जो है बी कॉम थर्ड ईयर में है, तो इस तरह से वो 2 साल सीनियर हो जाएगी। तो यहाँ पर हमने जब सीनियर का प्रयोग किया तो यहाँ पर इन्होंने लिखा हुआ है देन विच इज इनकरेक्ट, और इस देन के प्लेस पर हम लोग टू का प्रयोग करेंगे तो ये सेंटेंस हमारा करेक्ट हो जाएगा।
ये सीनियर का आप एग्जाम्पल है। अब एक और देख लेते हैं कि Miss Agarwal looks older. Miss Agarwal भले ही बड़ी लगती हैं, बड़ी इन द सेंस ओल्डर मतलब बड़ी लगती हैं, है ना, कि वो मुझसे ज़्यादा एज में बड़ी लगती हैं, देखने में बड़ी लगती हैं, but she is junior to me in the office, लेकिन वो मुझसे ऑफिस में जूनियर हैं। तो यहाँ पर मैंने जूनियर के साथ टू का प्रयोग किया और देन का नहीं। दोस्तों ओल्डर के साथ हम देन का ही प्रयोग करेंगे, लेकिन जूनियर के साथ हम टू का प्रयोग करेंगे। अब देखिए इसको हम जान लेते हैं कैसे। सपोज कीजिए आपने ऑफिस ज्वाइन किया हुआ है तीन साल पहले, है ना, और, अ, सपोज कीजिए जो मिस, अ, कोई भी एक अदर पर्सन है, कोई लड़की, कोई और एम्प्लॉय है जिसने आज ही ऑफिस को ज्वाइन किया है, तो ऑब्वियसली आप उनसे क्या हो जाओगे, सीनियर हो जाओगे और वो आपसे जूनियर हो जाएगा। या फिर हो सकता है कि जो आपकी पोस्ट हो वो बड़ी हो, जो उनकी पोस्ट हो वो थोड़ी कम हो, तो वहाँ पर भी सीनियर और जूनियर का फ़र्क पड़ता है। तो सीनियर और जूनियर के साथ हमको टू यूज़ करना है। आप खुद सोचिए जूनियर का कोई भी positive degree नहीं रहा होगा तो इसे हम डिग्रीज में कभी भी मेजर नहीं करेंगे। अब आ जाते हैं नेक्स्ट पे, जिससे अगर आप देख सकते हैं कार, ऑब्वियसली मॉडल देखिए आप कितना सुंदर लग रहा है। सुपीरियर एक वर्ड होता है, सुपीरियर मतलब जिसकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी हो, जिसको मतलब आप देखें कि एक बहुत हाई लेवल में समथिंग कुछ दिखाई देता है। This new model of the car is superior to any other model in the market. तो जो भी मॉडल मार्केट में इस वक्त अवेलेबल हैं उनसे ज़्यादा सुपीरियर है, मतलब उनसे ज़्यादा अलग है, उनसे ज़्यादा अच्छा है, उनसे ज़्यादा अच्छी क्वालिटीज़ हैं। दैट इज़ वाई हम लोग क्या यूज़ कर रहे हैं, सुपीरियर। और सुपीरियर के साथ हमने किसका प्रयोग किया, टू का प्रयोग किया, देन का प्रयोग नहीं किया, बिकॉज सुपीरियर की भी कोई positive degree नहीं रहती है। सेम वे हम लोग यूज़ करते हैं इन्फीरियर को। अब इन्फीरियर कोई भी किसी की परफॉर्मेंस हो सकती है, इन्फीरियर किसी की क्वालिटी हो सकती है, किसी का वर्क बिहेवियर हो सकता है। For example Jaya's performance is inferior than Sonam's. अब देन, देन नहीं, क्योंकि हमने अभी पढ़ा है भैया कि जब आता है सीनियर, जूनियर, सुपीरियर, इन्फीरियर तो उसके साथ हम टू का प्रयोग करते हैं, तो देन यूज नहीं होगा, क्या होगा, टू का प्रयोग होगा, है ना। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि Jaya's performance is inferior to Sonam's performance, और अब ये सेंटेंस गलत नहीं बल्कि सही हो जाएगा और ये सेंटेंस गलत हो जाएगा, ठीक है। आ जाते हैं नेक्स्ट पे। यहाँ पर देखते हैं द, अब यहाँ पर देखिए दो तरह के वर्ड आते हैं, एक एंटीरियर और एक पोस्टीरियर। एंटीरियर बेसिकली हम यूज़ करते हैं जब बेसिकली देखिए एंटीरियर और पोस्टीरियर का जो यूज़ किया जाता है वो बॉडी पार्ट्स के लिए किया जाता है। अगर एंटीरियर की बात की जाए तो जो ऊपर वाला हिस्सा है उसके लिए एंटीरियर यूज़ होता है, और जो चीज़ किसी चीज़ के नीचे है उसके लिए हम पोस्टीरियर का प्रयोग करते हैं। बेसिकली बॉटम और अप के लिए यूज़ करते हैं बॉडी पार्ट्स में। नाउ अब यहाँ पर बेसिकली तो आप बॉडी पार्ट्स के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन और चीज़ों के लिए भी स्ट्रक्चर ऑफ सम बॉडी आप यूज़ कर सकते हैं। तो आपने देखा the staircase which is anterior to the lobby is closed for today. जो एंटीरियर, जो आपका स्टेयरकेस है लॉबी से ऊपर जो है उसके अबव साइड है वो आज के लिए बंद हो चुका है, है ना। ऐसे ही हम लोग यूज़ करते हैं, जैसे pancreas is पोस्टीरियर टू द स्टमक. अब आप देखते हैं कि जो पैनक्रियाज है वो आपकी बॉडी पार्ट में स्टमक से नीचे रहता है, तो हम उस केस में पोस्टीरियर का प्रयोग कर सकते हैं फॉर पेनक्रियाज, तो पोस्टीरियर टू हो जाएगा। सेम वे प्रायर टू होता है, एल्डर टू होता है। जैसे subject comes prior to the helping verb, तो subject comes prior to the helping verb मतलब प्रायर के साथ हम टू का प्रयोग करेंगे, देन का नहीं करेंगे। तो दोस्तों हमने आज समझा कि कुछ ऐसे Comparative words होते हैं, those are not degrees but comparative words, इनको हम लैटिन एडजेक्टिव्स भी बोलते हैं, जिनमें हम टू का प्रयोग करते हैं इंस्टेड ऑफ यूजिंग देन। तो आपको हमेशा याद रखना है इस तरह के वर्ड जो डिग्रीज में चेंज नहीं किए जा सकते। यंगर में आप क्या यूज़ करेंगे, देन, क्योंकि यंग, यंगर, यंगेस्ट वो डिग्री है, जबकि वर्ड्स हमारे एल्डर है तो वो वर्ड है, दैट इज नॉट डिग्री। तो इस तरह के शब्दों के साथ हम टू का प्रयोग करेंगे। दोस्तों ऐसे ही यूजफुल इन्फॉर्मेशन और ऐसे ही इंपॉर्टेंट इवेंट्स के साथ बने रहिए मेरे साथ only on Result Guru. Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।